omshanti. आज अठारह जनवरी दो हज़ार अठारह, आज का विशेष पुरुषार्थ है अपने इष्ट देव इष्ट देवी स्वरूप में स्थित हो, अपने दयालु कृपालु रहमदिल स्वरूप में स्थित हो, भक्तों की मनोकामनाएं पूर्ण करो। सदा दातापन की भावना इमर्ज रहे, मनसा कहीं भी व्यर्थ में उलझी हुई न हो। जब मनसा पर किसी भी आत्मा का प्रभाव नहीं होगा, किसी से भी वैर व नफरत की भावना नहीं होगी, तब शक्तिशाली मनसा के प्रकंपन आत्माओं को प्राप्तियों की अनुभूति कराएंगे। तो आज अठारह जनवरी, अव्यक्त मास, अव्यक्त दिवस। आज का पुरुषार्थ है अपने इष्ट देव इष्ट देवी स्वरूप में स्थित रहो और क्या करो, अपने दयालु कृपालु रहमदिल स्वरूप में स्थित हो, भक्तों की मनोकामनाएं पूर्ण करो। सदा दातापन की भावना इमर्ज रहे, मनसा कहीं भी व्यर्थ में उलझी हुई न हो। जब मनसा पर किसी भी आत्मा का प्रभाव नहीं होगा, किसी से भी वैर व नफरत की भावना नहीं होगी, तब क्या हो जाएगा? तब शक्तिशाली मनसा के प्रकंपन आत्माओं को प्राप्तियों की अनुभूति कराएंगे। तो किस स्वरूप में स्थित हो जाओ? इष्ट देव स्वरूप में, इष्ट देवी स्वरूप में, अपने दयालु कृपालु स्वरूप में। आज baba ने कहा है, जैसे बाप सुख करता और दुख हरता है, वैसे तुम भी सुखदाई बनो। जैसे राइट हैंड का गायन है, वैसे तुम भी बाप के क्या बनो? Right hand. आज सुबह की साकार मुरली अठारह जनवरी की। तो किस स्वरूप में स्थित हो जाओ? अपने इष्ट देव और इष्ट देवी स्वरूप में स्थित हो जाओ। दयालु कृपालु रहमदिल स्वरूप में स्थित हो, क्या करो? भक्तों की मनोकामनाएं पूर्ण करो। आज की मुरली में एक बहुत सुंदर महावाक्य है baba का, जब तक जब तक संगठित रूप से सबका एक संकल्प ना हो, जब तक संगठित रूप से सबका एक संकल्प ना हो, कौन सा संकल्प? सबके दिल में रहम की भावना जब तक नहीं, जब तक सबके दिल में विश्व कल्याण की भावना नहीं, जब तक सबके दिल में विश्व की हर आत्मा को दुखों से छुड़ाने की शुभकामनाएं नहीं, तब तक विश्व परिवर्तन का कार्य रुका हुआ रहेगा। जब तक सबके दिल में संगठित रूप से रहम की भावना नहीं, विश्व कल्याण की भावना नहीं और संसार की आत्माओं को दुखों से छुड़ाने की क्या शुभ कामनाएं नहीं, दो भावनाएं और एक कामना जब तक नहीं संगठित रूप से, तब तक विश्व परिवर्तन का कार्य रुका हुआ रहेगा। इसके लिए दयालु, कृपालु, रहमदिल स्वरूप को इमर्ज करो। मुरली में एक जगह कहा है बाबा ने, इस संसार की हालत कैसी है? बहुत ज्यादा सीरियस, और इस समय सबसे ज्यादा गुस्सा प्रकृति को है। संसार की हालत कैसी है? सीरियस। प्रकृति गुस्से में है, संसार की आत्माएं दुखी है, तड़प रही है। तो तुम क्या करो? अपना रहम दिल, दयालु, कृपालु, रहम दिल स्वरूप में स्थित हो जाओ। रहम दिल स्वरूप कितनी ऊंची अवस्था है। रहम के लिए जिस आत्मा पर रहम कर रहे हैं उससे हमारी स्थिति ऊंची चाहिए, तो ही हम रहम कर सकते हैं। यदि हम भी उसी के तल पर सोच रहे हैं, वो बदले की भावना से भरा है, वो घृणा नफरत से भरा हुआ है, तो हम उस पर रहम कैसे करेंगे? आगे क्या कहा? किसी से भी वैर व नफरत की भावना नहीं हो, कोई भी शत्रु नहीं, कितना भी विरोधी है, अपमान करने वाला है, ग्लानि करने वाला है, निंदा करने वाला है, विरोध करने वाला है, असहयोग देने वाला है, अविश्वास करने वाला है, आरोप लगाने वाला है, धोखा देने वाला है, कैसा भी हो, किसी के भी प्रति वैर विरोध की भावना नहीं होगी, तब शक्तिशाली मनसा के प्रकंपन आत्माओं को प्राप्तियों की अनुभूति कराएंगे। इसलिए किस स्वरूप में स्थित हो जाओ? मैं इष्टदेव हूँ, मैं इष्ट देवी हूँ, मैं रहमदिल हूँ, कृपालु हूँ।
दयालु हूं, तब सबकी मनोकामनाएं पूर्ण कर सकेंगे। उसके लिए पर और एक चीज चाहिए, खुद हमारी अपनी मनोकामनाएं नहीं चाहिए। मुरली में आज कहा है baba ने, तुम्हें इंडिपेंडेंट हो जाना है। क्या हो जाना है? इंडिपेंडेंट। इस दुनिया से जरा भी आश नहीं रखो, इस दुनिया से जरा भी आश नहीं रखो, तुम्हें इंडिपेंडेंट हो जाना है। एक बाप के अतिरिक्त और किसी को याद नहीं करो। इस दुनिया में ऐसे रहो जैसे कि मरी हुई मरे हुए मरे हुए अवस्था में हो। ये दुनिया है ही नहीं, जैसे तुम मरे हुए हो। इस मरी हुई अवस्था में संसार में रहो, किसी से कोई आश नहीं, इंडिपेंडेंट। सारे इंग्लिश शब्दों का प्रयोग किया है। तुम्हें इंडिपेंडेंट हो जाना है, तुम्हें राइट हैंड बनना है, तुम्हारे स्वभाव फर्स्ट class होना चाहिए, तुम्हें ट्रस्टी बनना है, तुम्हें डायमंड बनना है, तुम्हें राइटियस बनना है, तुम्हें राइट हैंड बनना है। संसार की हालत सीरियस। डायमंड वर्ल्ड, ये कलयुगी पहाड़ डायमंड गोल्डन वर्ल्ड बन जाएगा। मैं इष्ट देव हूँ, मैं इष्ट देवी हूँ, मैं रहम दिल हूँ, मैं दयालु हूँ, मैं कृपालु हूँ। और इस भावना से संसार की आत्माओं की, भक्तों की मनोकामनाओं को क्या करना है? पूर्ण करना है। पर तुम्हारी अपनी कोई इच्छा ना हो, तुम्हारी एक ही हॉबी हो बस। कौन सी? तुम्हारा एक ही शौक होना चाहिए, योगी बनना और योगी बनाना। कितना अच्छा शौक है शैलेंद्र भाई, कितना पावरफुल शौक है ये। अगर हृदय को शुद्ध करना है, अगर अपने हृदय को शुद्ध करना है, अडॉप्ट अ न्यू हॉबी। ये हॉबी को ले लो, ये शौक होना चाहिए। कौन सा शौक?
योगी बनना है और बनाना है।
पर पहली स्टेप क्या है? बनने की। केवल बनाने का शौक नहीं रखो, बनाने के शौक में आकर्षण ज्यादा है। एक जैन शिष्य गुरु के पास पहुंचता है और कहता है कि मुझे क्या क्या साधना करनी पड़ेगी। तो शिष्य कहता है, गुरु कहते हैं तुम्हें सुबह चार बजे उठना पड़ेगा। वो तो राजकुमार होता है तो पहले ही घबरा जाता है। फिर कहता है तुम्हें एक ही बार भोजन करना पड़ेगा, थोड़ा ज्यादा ही घबरा जाता है। स्नान ठंडे पानी से करना पड़ेगा, तो वो तो और और दिन भर दिन भर जंगल में जाकर लकड़ियां काट कर लानी पड़ेगी, तो वो तो बहुत ही नाराज हो जाता है। तो वो कहता है ये सब <laughs> करने में कितना टाइम लगेगा। <laughs> मतलब मुझे संपूर्ण ज्ञान प्राप्त करने में। तो वो कहता है दस पंद्रह साल तो मिनिमम लगते हैं इधर, ये सारा क्वालिफिकेशंस आने के लिए, एडजस्ट होने के लिए। तो वो पूछता है अच्छा, और गुरु बनने में कितना टाइम लगता है? तो, तो गुरु बनने में कुछ करने की जरूरत नहीं, तुरंत इंस्टेंट अभी बन जाओ। क्योंकि गुरु को क्या करने पड़ते हैं? इंस्ट्रक्शन देने पड़ते हैं, बस करना नहीं पड़ता है कुछ। बाकी वो सब करके धीरे धीरे फिर संपूर्ण ज्ञान प्राप्त होगा। परंतु गुरु बनने के लिए ज्ञान की आवश्यकता नहीं है, तुरंत गुरु, इंस्टेंट। तो कौन सा शौक तुमको होना चाहिए? हृदय यदि शुद्ध करना है तुमको, यदि तुम्हारा हृदय शुद्ध करना है तो खुद योगी बनो और दूसरों को योगी बनाओ। मैं इष्ट देव हूँ, मैं इष्ट देवी हूँ, मैं दाता हूँ, मैं रहम दिल हूँ, मैं दयालु हूँ, मैं कृपालु हूँ। मुझे भक्तों की मनोकामनाएं क्या करना है? पूर्ण करना है। सदा दातापन की भावना इमर्ज रहे। कौन सी भावना इमर्ज रहे? दातापन की, देने की। क्या दोगे? क्या देंगे? लिस्ट बहुत बड़ी है, सबको पता है। मनसा कहीं भी व्यर्थ में उलझी हुई न हो, इतनी अच्छी पॉइंट है। इसलिए ये हॉबी अडॉप्ट कर लो। कौन सी? योगी बनने की और बनाने की। इसी हॉबी में लग जाओ, सबसे अच्छी हॉबी यही है, बनना और बनाना। जितना ज्यादा हम योगी बनेंगे उतने ही अनुपात में हम आत्माओं को योगी बना सकेंगे। तुम्हारा इस संसार में कहीं पर भी ममत्व ना हो। सुबह की मुरली में महावाक्य है, कहीं पर भी नहीं, इस देह में भी नहीं। अगर देह में ममत्व है तो तुम्हें कहा जाएगा तुम्हारी अवस्था कच्ची है, पक्की अवस्था नहीं कहा जाएगा। जरा भी ममत्व है देह में और देहबान है तो अवस्था कच्ची कही जाएगी। तुम्हें तो बस आगे बढ़ते जाना है, बस आगे बढ़ते जाना है, कहीं पर भी देखना है, एक तरफ ही देखते रहना है, कहीं रुकना नहीं है और ना ही कहीं ठहरना है। जगदीश भाई उदाहरण देते थे ना, वो झाड़ू वाली स्त्री झाड़ू लगाते लगाते बस एक तरफ ही देखते रहती है, इधर देखना ही नहीं है, तुम्हें बस एक तरफ ही देखते रहना है। झाड़ू लगाने वाले बड़ा डंडा होता है, रोड साफ करती है, एक तरफ देखते रहती है, तुम्हें कहीं देखना ही नहीं है, तभी तुम्हारी अवस्था अचल अडोल स्थिर रहेगी।
एक एक मुरली का महावाक्य आज सुबह की अठारह जनवरी का चुना हुआ है एकदम, दिल में, हृदय में, दिलो दिमाग में, जहन में छप जाना चाहिए। इतना पावरफुल एक एक वाक्य है। तो कौन सी भावना हो? दातापन की, देने की, लेने की नहीं, मांगने की नहीं, बेगिंग की नहीं। मनसा कहीं भी व्यर्थ में उलझी हुई ना हो, इसलिए मनसा में निरंतर क्या हो? केवल ज्ञान, केवल ज्ञान, ज्ञान ही गूंजता रहे उसमें। ज्ञान और योग, ज्ञान और योग, बस। नगाड़ा बजाने से पहले उसे गर्म किया जाता है। तुम योग की अग्नि से नगाड़े को गर्म करो। किससे गर्म करोगे नगाड़ा? योग की अग्नि से नगाड़ा गर्म करो। जब मनसा पर किसी भी आत्मा का प्रभाव नहीं होगा, सारे दिन भर में कितनी आत्माएं आती रहती है, जाती रहती है, कुछ ना कुछ प्रभाव छोड़कर जाती है, कुछ ना कुछ कहकर जाती है, कुछ ना कुछ कर कर जाती है। उनका बोल और उनका व्यवहार, दो चीजें, स्पीच और एक्शन सबसे ज्यादा अफेक्ट करते हैं आत्मा को। क्या करे कि जिसका प्रभाव ना हो? जब मनसा पर किसी भी आत्मा का प्रभाव नहीं होगा, किसी से भी वैर व नफरत की भावना नहीं होगी। सूक्ष्म घृणा, सूक्ष्म नफरत, सूक्ष्म वैर खड़ा हो जाता है। या तो ये नहीं होगा तो लगाओ, आसक्ति। एकांत की परिभाषा दी है baba ने। एक की याद में शरीर का अंत होना अर्थात एकांत। कभी सुनी थी ऐसी परिभाषा? एक के अंत में खो जाना ये तो सुना है, एक के याद में शरीर का अंत हो जाना ये एकांत है। तो किसी से भी वैर नहीं, किसी से भी नफरत नहीं। कबीरा खड़ा बाजार में, हम्म क्या मांगे सबकी खैर, ना काहू से दोस्ती ना काहू से वैर। ना किसी से दोस्ती है ना किसी से बैर है, ना कोई दुश्मन है ना कोई शत्रु है। श, दोनों अगर दोनों से कुछ एक चुनना हो तो किसको चुनेंगे? <laughs> किसको चुनेंगे? आसक्ति वालों को या फिर बैर वालों को? सोचना। किसी से भी नफरत की और बैर की भावना नहीं। हम विश्व कल्याणकारी है, परंतु किसी में रग भी ना हो, किसी में आसक्ति भी ना हो, किसी की याद सताए नहीं देहधारी की।
उस दिन भी बताया था, परमात्मा की याद और व्यक्ति की याद, परमात्मा से प्रेम और व्यक्ति से प्रेम। जब व्यक्ति परमात्मा से, व्यक्तियों से प्रेम करता है तो वो व्यक्ति उसकी कमजोरी बन जाता है, और व्यक्ति जब परमात्मा से प्रेम करता है तो उसकी शक्ति बन जाता है। यही अंतर है देहधारियों से प्रेम और भगवान से प्रेम में। एक वीकनेस बन जाता है और दूसरा स्ट्रेंथ। हाँ, हो सकता है कोई कोई आत्मा संसार की भी स्ट्रेंथ बने, परंतु उस प्रेम में फिर आसक्ति ना हो। वो प्रेम हो, प्रेम दिव्य गुण है, आसक्ति विकार है, मोह विकार है। प्रेम तो ईश्वरीय स्वभाव है, परंतु प्रेम है कहाँ संसार में? अपने ही मोह को, अपने ही आसक्ति को, अपने ही ममत्व को, अपनी ही वासनाओं को प्रेम की संज्ञा देता है। है काम, प्रेम की संज्ञा देता है। व्याकरण की कितनी बड़ी त्रुटि है, संज्ञा को बदलने की आवश्यकता है। नाउन में प्रॉब्लम है। तो किसी से भी वैर नफरत की भावना नहीं होगी, तब क्या होगा? शक्तिशाली मनसा से। मुरली में सुबह कहा है आज, इकट्ठे ही संगठित उंगली होगी तुम्हारी, तब कहीं जाकर ये जो कलयुगी पहाड़ है ये गोल्डन वर्ल्ड बन जाएगा। ये कलयुगी पहाड़ गोल्डन वर्ल्ड, परंतु संगठित चाहिए, तब होगा, नहीं तो नहीं होगा। इसको कहा जाता है संकल्प से सृष्टि, इसका गायन है। तो कौन से प्रकंपन आत्माओं को मिलेंगे? प्राप्तियों के। आत्माओं को प्राप्तियों की अनुभूति होगी। प्रकंपन जाएंगे और उनको वहीं बैठे बैठे महसूस होगा कि हमें कुछ मिल गया, हमने स्थूल में कुछ भी नहीं दिया, ना ही कुछ कहा, केवल किरणें भेजी, केवल हम उस स्थिति में स्थित हो रहे, रहम के, कृपा के, दया के, इष्ट देव इष्ट देवी स्वरूप में। तो ये आज दिन भर के लिए अभ्यास है। तो क्या क्या करेंगे आज? मैं कौन हूँ? इष्ट देवी हूँ। जितनी इष्ट देवियां हैं उसमें से कोई भी रूप धारण किया जा सकता है। मैं दुर्गा, मैं महाकाली, मैं सरस्वती, मैं जगदम्बा, मैं शीतला, मैं संतोषी माँ, मैं वैष्णव देवी, महासरस्वती, लक्ष्मी, ज्वाला देवी, मीनाक्षी, जो चाहिए वो उस स्वरूप में स्थित होना और उसी का अनुभव करना, खुद भी और दूसरों को भी। कोई भी एक या फिर दिन भर में भिन्न भिन्न स्वरूप। संतोषी माँ हूं तो क्या करना है? भक्तों को संतुष्ट करना है। शीतला देवी हूं तो क्या करना है? आग लगी है संसार में विकारों की, आग शांत करना है इस आग को। लक्ष्मी हूं तो क्या करना है? धन, ज्ञान धन देना है, आत्माओं को ज्ञान धन से भरपूर करना है। वैष्णव देवी हूं तो क्या करना है? दिव्यता प्रदान करने वाली वैष्णव देवी हूं। मां काली हूं तो क्या करना है? विकारों पर विकराल रूप। दुर्गा हूं तो क्या करना है? दुर्गुणों को हटाने वाली। सरस्वती हूं तो क्या करना है? विद्या का दान करने वाली, विद्या की देवी, कला की देवी, संगीत की देवी, goddess of art, goddess of music, goddess of knowledge, goddess of learning, विद्या की देवी और ज्ञान की देवी, चार है। जगदम्बा हूं, अन्नपूर्णा मां हूं तो क्या करना है? अन्नपूर्णा हूं तो सबको क्या करना है?
सबको पेट की भूख मिटानी है।
सबका, सबकी भूख मिटानी है, सबका पेट भरना है। कौन सी पेट की भूख?
ज्ञान
ज्ञान। अकाल पड़ा है ज्ञान का, भूखी है आत्माएं। मैं जगदम्बा हूं। जगदम्बा अर्थात सबकी मनोकामनाएं पूर्ण करने वाली। कामधेनु हूं, नंदिनी हूं,
और
अर्बुदा देवी, ज्वाला देवी, कोई भी सामान या एक साथ सारे ही धीरे धीरे बीच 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 में इन सारे सामान का अभ्यास करना। मैं खड़ी हूं, खड़ा हूं, अच्छा खड़ा हूं भी, खड़ा खड़ा हूं मैं क्या? दो ही है बस कि और भी है? मेन तो दो ही है।
बहनों को आगे रखा ना भाइयों ने।
हाँ ठीक है। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर। तो मैं हनुमान हूँ, संकट मोचन हनुमान हूँ, और दूसरा विघ्न विनाशक शिवपुत्र गणेश हूँ। ये दो समान है। दूसरे भी ले सकते हैं, नारायण, विष्णु, विष्णु तो कंबाइंड है, शंकर, तपस्वी शंकर हूँ। तो मैं इष्ट देव हूँ, अर्थात आत्माएं मेरे सामने झुक रही है तो कितनी, किसके आगे झुक रही है, कौन किस बल के आगे झुक रही है? प्यूरिटी का बल। जिसके आगे संसार झुक रहा है उसकी अपनी प्यूरिटी कितनी पावरफुल चाहिए, उसके अंदर स्वयं कितना पवित्रता का बल चाहिए। तो कल भी कहा था ना वरदान में, बुधवार को, सत्रह तारीख को।
सत्रह तारीख
क्या कहा था? सत्रह तारीख को दोनों चित्र सामने रखो, ये श्री कृष्ण, ये ब्रह्मा, जैसे दोनों को साथ साथ दिखाते हैं वैसे तुम भी अपने आदि और अंत को सामने रखो। इष्ट देव हूँ, मंदिर है बहुत ऊंची पहाड़ी पर, ठीक है, उसमें मैं आत्मा अपने इष्ट देव स्वरूप में खड़ी हूँ और आत्माएं आ रही है। क्या गा रही है?
बड़ा मेरे इष्ट देव।
<laughs> जय माता दी गीत गाते हैं ना, आत्माएं आ रही है। तो आत्माएं सामने आई तो हमें क्या करना है अब उनको? क्या क्या कर रहे हैं पहले आत्माएं, वो तो बताओ। तड़प, अच्छा तड़प रही है। नहाने के बाद क्या क्या करती है? तड़पते तड़पते यहाँ आ गई है, अब क्या कर रही है? माथा टेक रही है, आरती गा रही है, हाथ जोड़ रही है, परिक्रमा कर रही है, भोग लगा रही है, धागा बीगा बांध रहे हैं और नारियल फोड़ रहे हैं, फूल चढ़ा रहे हैं, सर पटक रहे हैं और घंटियां बजा रहे हैं।
धागा बांध रहे हैं, फूल चढ़ा रहे हैं,
जब तक सुनेंगे नहीं घंटी बिल्कुल रोकेंगे नहीं।
दीवार पर लिख रहे
दीवार, अरे मंदिर के अलाउ है? अलाउ, अच्छा, बत्तियां जला रहे हैं, दिए जला रहे हैं और क्या कर रहे हैं? दर्शनों को एक दूसरे को धक्के मार रहे हैं।
पहले मेरा नंबर, कोई पैसे दे के नंबर आए।
अरे मेरा नंबर हो, कोई पैसे देके भी नंबर, वहां पे लाइन लगी है, वी I P line और जनरल लाइन। वी I P में जल्दी नंबर लगता है, उधर में थोड़ा घूम घूम के घूम घूम के लगता है। और क्या हो रहा है?
तीसरा ऑनलाइन पूजा भी होती है आजकल।
<laughs> ऑनलाइन पूजा तो वहां आने की जरूरत ही नहीं है, पर हम अभी मंदिर में हैं तो हम अभी खड़े हैं तो और देख रहे हैं दृश्य। और क्या क्या हो रहा है? और क्या हो रहा है मंदिर में? हाँ, प्रसाद की लाइन में खड़े हैं।
प्रसाद
अच्छा, प्रसाद की लाइन में, और वो उधर पैसे भी डाल रहे हैं, बहुत आश लेके आए हैं, बड़े भारी दिल से डाल रहे हैं। झाड़ा झाड़ू पोछा भी कर रहे हैं, कुछ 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 फूल बना रहे हैं, मालाएं, माताएं बैठकर गोल फूल बना रही है ठाकुर जी के लिए। और हमको सजा रहे हैं, नहा रहे, नहला रहे हैं। अगर का, मनोकामना पूर्ण की तो ठीक। कोई कोई सामने जो ये रखे हुए ग्रंथ, एक बार तो हमने एकदम आश्चर्यजनक, मतलब आश्चर्य तो नहीं कहेंगे, ऐसा है संसार में, गुरु ग्रंथ साहब, उनको साहब ही कहते हैं ना, तो बाकी सब तो ठीक है, सुबह सुबह दातून और वो वो भी रखा था वहां पर, हाँ वो सब, क्योंकि व्यक्तित्व दे दिया है ग्रंथों को।
कंधा
व्यक्तित्व दिया है ना, तो उसकी भी तो पूजा होती है। उसको भी जैसे ना सब कुछ कराया जाता है उसका। जैसे भागवत का जहाँ कथाएं होती है, जय भागवत भगवान की, वो आरती भगवत भागवती भगवान है। ग्रंथों को व्यक्तित्व दिया गया है भारत में, सब कुछ कराया जाता है। तो वैसा यहाँ पर भी मंदिर में भी ग्रंथ रहते हैं कुछ कुछ, तो वो भी। और भी कुछ होता है मंदिरों में,
कोई भी ना बजा रहा है अखंड भी।
कोई वीणा बजा रहा है, कोई तिलक लगा रहा है, तिलक दे तो रघुवीर। और
जगन्नाथपुरी में एक दिन बुखार होता है।
किसको बुखार? भगवान को कि आपको कि भक्तों को? <laughs> भगवान को भी।
हाँ, एक दिन बुखार होता है, वाले जड़ी बूटी भी देते हैं।
अच्छा, और चलो ये भी हो गया। और भक्तों का बताओ, और भक्त क्या कर रहे हैं? हाँ, तिजोरी झूला झूला रहे हैं, झूले में भी झुलाते हैं उसको।
में बिठा के परिक्रमा कर रहे हैं।
नहीं, मंदिर के अंदर का बताओ पहले। अभी हम अभी मंदिर में हैं, हम खड़े हैं, ऐसा हाथ है इधर,
मूर्ति को भी परिक्रमा करते हैं ना,
हाँ कर रहे, वो कर दिया ना, परिक्रमा बोल दिया, परिक्रमा कर दी, हम देख रहे हैं सारा दृश्य क्या क्या हो रहा है। हाँ, दंडवत, साष्टांग दंडवत कर रहे हैं, कुछ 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 ऐसा करते, कोई कोई आड़ा करते, ऐसा करते, कोई ऐसा करते।
और रूठ कर खड़े हैं, हट कर रहे हैं, मनोकामनाएं पूर्ण नहीं होगी।
हाँ, रूट, हाँ वो बताया, कुछ धमकी भी देते हैं, थोड़ी लोअर स्टेज, रूठे हुए, ये आगे की स्टेज है, नहीं दोगे दर्शन तो
दान पेटी में कुछ डाल रहे हैं,
हम्म दान पेटी में डाल रहे, कुछ ले भी रहे उसमें से कभी कभी।
वो छुट्टे नहीं होते ना।
<laughs> अच्छा, और भी कुछ कर रहे हैं? हाँ, भजन गा रहे, कीर्तन गा रहे, अर्चना, पूजा, वंदना, तिलक, हवन, मंदिर के अंदर, मंदिर के अंदर भी करते हैं, हम्म करते हैं। और कुछ कुछ है पुजारी जो किसी किसी को आने नहीं दे रहे, जो शूद्र जात जाति के हैं, उनको नहीं आने दे रहे। वो वो भी बेचारे आतुर है दर्शनों के लिए, सच्चे भक्त तो वो है, पर उनको आने नहीं देते। उंबरठ्यासी कैसे शिव आम्ही जातिहीन, रूप तुझे कैसे पाऊ त्यात आम्ही दीन, पायरीशी हो दंग गाऊनी अभंग। भक्त कहता है कि मुझे आने नहीं देते, परंतु ये जो सीढ़ियां है वहीं पर हम गीत गा रहे हैं तेरा और तेरे गुणगान गा रहे, क्योंकि वो आने नहीं देते हैं, क्योंकि छोटी जाति के, आम ही जाति ही न, जात हमारी बहुत छोटी है, इसलिए आने नहीं देते। ऐसे भी भक्त है। अभी हम खड़े हैं, हम क्या करेंगे अब वो बताओ। यहाँ बताया आज का पुरुषार्थ, रहमदिल, कृपालु, दयालु, दाता, दो, उनका प्रभाव हम पर ना हो, उनकी मनोकामनाएं पूर्ण करो। जिसको जो चाहिए दो, जे वांछील, जिसको जो चाहिए वो दो।
तो अभी हम क्या करेंगे? हम खड़े हैं, हुँ?
उसकी मनोकामना क्या
कैसे करेंगे? एक तो दृष्टि, एक है भ्रुकुटी, एक है हाथ, मुख, सब तरफ से जो दिखाते हैं ना, कोई नीचे झुकता है और फूल नीचे गिरता है तो फूल गिरा देना, उसको लगेगा देखा देवी माँ प्रसन्न हो गई, फूल गिर गया। तो वो जैसे नीचे झुके फूल गिरा देना, तो उसको वो भी खुश हो जाएगा, उसको लगेगा चैतन्य जागृत देवती देवी है ये, ये जो देवी है बहुत जागृत है, जो भी कामना लेके जाओ यहाँ पूर्ण होती है। तो दृष्टि से सकाश, नयन दीक्षा, स्पर्श दीक्षा, मंत्र दीक्षा, तीन प्रकार की दीक्षा है। हाथ भी लगा दो, घाव भी ठीक हो जाएंगे उनके।
सीरियस है ना,
आज कहा है बाबा ने, दुनिया की हालत बहुत टू मच सीरियस। तो दृष्टि से सकाश, भ्रुकुटी से सकाश, मुख से कुछ बोल और हाथों से, ये एक काम करेंगे। और मैं इष्ट देव हूं तो क्या करेंगे अब? उनकी मनोकाम उनकी सभी मनोकामनाएं मत पूर्ण करना, शुद्ध मनोकामनाएं, निस्वार्थ मनोकामनाएं, जो <laughs> जो शुद्ध निस्वार्थ भाव वाली जो चीजें है वो पूरी करना है। वो तो संसार की सारी चीजें लेके मांगते रहते, ये भी दो, वो भी दो, वो भी दो, वो भी दो, वो सब मत पूरी करते बैठना। जो शुद्ध मनोकामना है, और उन्हें वरदान देना। कौन सा वरदान देंगे?
सफलता
सफलता मुहूर्त। वो कुछ गलत काम करने जा रहा है तो <laughs> अच्छा, योगी भव पवित्र भव, ये वरदान दो भक्तों को, तो वो योगी जीवन वाला बन जाएगा, उसका जीवन योगी वाला हो जाएगा।
मनोकामना।
कहा है आज सुबह तुम्हारी चलन फर्स्ट class, तो वैसा उसका जीवन हो जाए। योगी भव पवित्र भव, ये वरदान हम भक्तों को दे सकते हैं, वरदान भी दे सकते हैं, तिलक भी दे सकते हैं उनको। और क्या करेंगे?
सदा सुखी।
सदा सुखी भव, हम्म और तंदुरुस्त भव, वरदान हो गया। और क्या करेंगे? तो वो तो हमको भगवान मानते हैं और हम कहेंगे हम भगवान नहीं है, दुखी हो जाएंगे बेचारे।
नहीं, हम बताना पड़ेगा ना
नहीं, हम बताएंगे नहीं, हम साक्षात्कार कराएंगे।
भगवान के साथ।
हाँ, हम उन्हें उस उनके स्वयं की पहचान और परम जो है उसकी पहचान, हम निमित्त बनेंगे तो वो अपने आप उधर जुड़ जाएंगे और हमको धन्यवाद देंगे।
हाँ तो बनने दो, हम भी बना देंगे।
खुशी रहेगी।
हम्म और क्या करेंगे इष्ट देव यदि हम हैं तो? जो जो स्वमान लिया उस उस स्वमान में स्थित होकर वो वो करना है। जैसे संकट मोचन हूं तो सभी के संकट दूर करने हैं, विघ्न विनाशक हूं तो सभी के विघ्न दूर करने हैं, शंकर तपस्वी हूं तो सभी को तपस्वी बनाना है, सभी के विकारों को दग्ध करना है। एक है अपने विकारों को नष्ट करना, एक है दूसरों के विकर्मों को नष्ट करना। ये बहुत आगे की स्टेज है। ये दोनों करने हैं हमको, दोनों हमारे कर्तव्य है। संतुष्ट संतुष्टता का वरदान, शीतलता का वरदान, ज्ञान धन से उन्हें भरपूर करना, योग की शक्ति उनमें भरना, पावर, क्योंकि आत्माओं में ज्ञान बहुत है, पावर नहीं है। स्पीकर्स तो बहुत बड़े बड़े, मोटिवेशनल स्पीकर की संसार में भरमार लगी हुई है, परंतु क्या वो पावरफुल है? धारणाओं की पावर है उसमें, ब्रह्मचर्य और प्यूरिटी की पावर है। जो कह रहे हैं क्या वो खुद कर पाते हैं? सिखाना तो बहुत आसान है, पर खुद करना ये पुरुषार्थ है। गुरु बनना सबसे आसान काम है संसार में, सबसे आसान। तो ये आज का पुरुषार्थ, ठीक है। omshanti.